देवनाथ भी हमारे साथ बने हुए हैं और इस बीच प्लीज संगीत रागी जी की आवाज आप दुरुस्त कर ले। बादल देवनाथ जी, सुना आपने आज rahul gandhi के बयान को, कैसा लगा? क्योंकि दो लोग यहाँ कह रहे हैं बहुत ही हल्का बयान था, उनके अंदर जो वजन, जो गंभीरता देखनी चाहिए थी आ, सुनने को नहीं मिली। जबकि आ, आप कह सकते हैं नीट का मुद्दा उठाया, लेकिन जो अग्निवीर का मामला था वो सत्यापित करना पड़ेगा, रूल बुक बता दी गई है बीजेपी की तरफ से।
मैडम दो मिनट, मैडम दो मिनट टाइम मांगूंगा, दो मिनट। आज तक मैंने पार्लियामेंट के जितना अधिवेशन हुआ, सब बहुत सारे अधिवेशन मैं तीस साल में मैंने देखा, आज तक मैंने नहीं देखा कोई भी ऑपोजिशन लीडर, कोई minister, central minister, cabinet minister, प्रधानमंत्री, होम मिनिस्टर, आज तक किसी ने शिव जी का तस्वीर, सनातन धर्म का जो परमात्मा परमेश्वर सबसे बड़ा ईश्वर जो जिसको सब मानते हैं, उसका तस्वीर आज तक किसी ने नहीं देखा, लेकिन आज rahul gandhi ने दिखा है।
हम्म
मैडम, rahul gandhi का कहना क्या है, इस तस्वीर का कहना क्या है, आपको पहले सोचना चाहिए। बोले ये जो तस्वीर है, इस तस्वीर को देखने से याद आता है जो एक तस्वीर ध्यान मुद्रा में है, अर्थात शांति का भावना, सद्भावना का मतलब वो तस्वीर में वो दिखाना चाहते थे। और प्रधानमंत्री जी खुद उठ गए और बोल रहे हैं जो rahul gandhi विरोधी नेता को मुझे समझ में लेना चाहिए था, ठीक नहीं, ये नहीं, प्रधानमंत्री जी खुद कह दिया। लेकिन देखिए, जो प्रधानमंत्री दो साल एक साल पहले वही पार्लियामेंट में बताया था अकेला हम पूरा भारी पड़ गया, लेकिन आज मैंने देखा है रूबिका मैडम, आज rahul gandhi पूरे भाजपा के लिए आज पार्लियामेंट के अंदर भारी पड़ गया।
हाँ
देखिए, वो गुरु जी के, गुरु नानक का तस्वीर दिखाया, शिव जी का तस्वीर दिखाया और हिंदुत्व के बारे में रुबिका मैडम और एक लाइन मैडम, और जो हिंदुत्व का जो भाजपा, आर एस एस का जो भाजपा, मोदी जी का जो भाजपा, मोदी जी का हिंदुत्व बारे में जो बात है, हिंदुत्व मोदी जी का हिंदुत्व, आर एस एस का हिंदुत्व, विश्व हिंदू हिंदुत्व, इसके बारे में जो चर्चा किया, उस चर्चा में कहना चाहते थे कि पूरे देश के अंदर, पूरे विश्व में जो सनातन धर्म का जो लोग है, ये लोग हिंसा नहीं चाहते हैं, लेकिन मोदी जी का जो हिंदुत्व है, आर एस एस का जो हिंदुत्व है, विश्व हिंदू परिषद को हिंदुत्व है, वो हर जगह पे जहां पर दंगा हो, पिस्तौल लेके घूमना, डी जे चलाना।
सर मेरा मोबाइल फोन पकड़ा दीजिएगा ना। हाँ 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 हाँ। हाँ। हाँ।
और अयोध्या का मेरे बारे में दो तीन लाइन कहा और कहा क्या क्या कहा, अयोध्या में जो समाजवादी पार्टी के जो उम्मीदवार जो जीता है, वहां पर भी रा, राम मंदिर है, वहां पर कितने सारे दुकान तोड़ दिया गया, कितने सारे जमीन जमीन ले लिया, कितने सारे हजारों मंदिर को तोड़ के एक राम मंदिर बना गया।
हाँ।
वहां वहां पर राम का भी आशीर्वाद नहीं मिला, राम भगवान विष्णु का अवतार है और वही वो कहना चाहते थे, लेकिन उसका जो कहना है बोलने का
बस सर, बस सर, कवि कवि की व्याख्या को आपने बहुत अच्छे से जो है वो आ, स, बताने की कोशिश की है।
और rahul gandhi को अपमान करना ये भाजपा का काम है, और राजनीति का काम।
मैं भी सर मोबाइल फोन ले आई हूँ और आप आप मुझे देख पा रहे हैं ना? हाँ बादल जी मुझे देख पा रहे हैं ना?
हाँ हाँ
देख पा रहे हैं? लीजिए लीजिए, शिव जी की तस्वीर मैं भी दिखा रही हूँ आपको।
बिल्कुल।
देख लीजिए। और ये ममता दीदी को दिखा दीजिए ना, शांति के प्रतीक शिव जो है, और वो तेजामुल को भी दिखा दीजिएगा, वो जो अशांति फैला रहा है ना, बेते लगा रहा है ना, फैला दीजिएगा।
हाँ, ममता दीदी खुद बनर्जी है, ठाकुर है, हर साल काली पूजा, पूजा, दुर्गा पूजा और मैं खुद देवनाथ।
ये दिख रही है ना, ये तस्वीर मैं भी दिखा देती हूँ। और ऐसा करती हूँ, अगर आपको ये तस्वीर ये तस्वीर से मन नहीं भरता है तो rahul gandhi जी वाली तस्वीर आपको भेज देती हूँ।
Madam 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 please मुझे मेरा बात सुन लीजिए। और मैं देवनाथ, मेरा गोत्र है शिव गोत्र।
अरे पूरी बात सुन ली है मैंने, पूरी बात मैंने सुन ली है प्रभु, पूरी बात मैंने सुन ली है।
मैडम मेरा गोत्र है,
अब मेरी बात आप सुनिए, अब मेरी बात आप सुनिए।
मेरा शिव गोत्र, मेरा टाइटल देवनाथ है, वो बनर्जी का ठाकुर है।
इतना लंबा ज्ञान यहां पर आप दे रहे हैं, आप जरा बगल में देख लीजिए ना अपने।
हर दिन पूजा बड़ा काली पूजा, दुर्गा पूजा, हर दिन हर, हर समय के बारे में मत करना, ममता बार बार करना और ममता जी को लेके पूरे विश्व में बंगाली का बदनाम किया जी, ये हर सनातन धर्म का एक आदर्श बांग्ला
एक महिला को लिटा लिटा कर वो जे सी बी नाम का हैवान जो है मारे चला जा रहा है पश्चिम बंगाल। और आपका विधायक क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है आपका विधायक बादल देवनाथ जी, क्या बोल रहा है आपका विधायक? कह रहा है मुस्लिम बहुल इलाका है तो वहां पर थोड़ा ऐसे ना मुसलमानों में और शरिया कानून में ऐसा चलता है। महिला ने गलती की थी, महिला ने गलती की थी तो ये कौन होता है जे सी बी जो जाके वहां पर बेच चलाएगा?
बांग्ला का जो बात है वो बात आप लोग सुनना
इसकी क्या हिम्मत, क्या औकात, ये बताइए। इसके लिए बोलने के वक्त है आपके पास? बोलेंगे कुछ?
सब कुछ है, आप सुनना नहीं चाहते, आप आप सुनना नहीं चाहते।
क्या सुनना नहीं चाहते? बड़ा ज्ञान दे रहे हैं कि वो शांति का प्रतीक है, शिवजी की फोटो दिखाई है।
ममता जी आप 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 पास करते, आप पास करते क्या करते हैं आप?
मैंने तीस साल के करियर में ये नहीं देखा। आपने तीस साल के करियर में देखा है कि इस तरीके से औरत को लिटा लिटा के कोई मार रहा है और कह रहा है कि ये तो मुसलमान बहुल इलाका है और वो किसी और के साथ जो महिला थी उसका कोई अफेयर चल रहा था इसीलिए वो आ, हो गया।
जनता के बारे में सनातन में जाते है और ममता जी मैडम जी आप बोल रहे हैं, एक तरफा बोल रहे हैं आप, आप नहीं रहे, एक तरफा बोल रहे हैं आप।
एक तरफा बोल रही हूँ, पहले सुना है कायदे से मैंने आपको, इंतजार कर रही थी कि कोई ढंग की बात करेंगे।
ममता जी गॉड है, वो के पास उनका जन्म हुआ, कालीघाट के काली मंदिर के पास जन्म हुआ, स्पेशल गॉड गिफ्टेड है।
किसका जन्म हुआ?
आप भी है गॉड गिफ्टेड, लेकिन वो स्पेशल है ममता बनर्जी। आप आइए बंगाल में, साढ़े दस करोड़ लोगों के लिए कितना काम कर रहा है।
सुनिए, ऐसा है, ममता दीदी की हर कोई इज्जत करता है, ठीक है, ममता दीदी की हर कोई इज्जत करता है, लेकिन एक मुख्यमंत्री होने के नाते अगर उनके नाक के नीचे उन्हीं के विधायक का कोई आदमी किसी महिला को लिटाकर इस बर्बरता से पीटेगा सिर्फ इसलिए क्योंकि उसे लगता है कि उसका रसूख है, उसे लगता है कि उसे कोई उसका कोई बाल बांका नहीं कर सकता, उसे लगता है कि यहाँ शरिया कानून चलेगा, तो सुनिए सर, सवाल पूछेंगे आपको।
हर बात में ममता बनर्जी का बदनाम करते है, हर बात में ममता शिव जी को क्या है मतलब शिव जी को ममता जी क्या बोलो, मोदी जी खाइए और बोलिए शिव जी का, शिव जी का अर्थ क्या है, शिव जी का क्या है, तो
कितनी प्यारी क्यों ना हो ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है और वहां की सिक्योरिटी का जिम्मा उनके ऊपर है, किसी और के ऊपर नहीं। पूछना है सवाल और पूछेंगे, जवाब देना होगा आपको।
आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, आपका सेंट्रल गवर्नमेंट बार बार सर्टिफिकेट दे रहा है।
आपको ये जो ये जो आप लोग नतमस्तक हो जाते हैं ना, वो करना बंद कीजिए।
कलकत्ता, बांग्ला पूरे देश के अंदर सबसे
मणिपुर क्यों नहीं जाते हैं? अरे वहीं चली जाए ना ममता बनर्जी, मणिपुर जाने की क्या जरूरत है?
में नंबर वन में है, नंबर वन में है।
अब सब अब आप रुकिए, जवाब लेने दीजिए मुझे।
आपका सेंट्रल गवर्नमेंट किया एक बार बार दे रहा है।
बहुत बहुत आपने शिवजी के ऊपर भाषण दे दिया, बहुत ममता बनर्जी पर और और मां काली पर भाषण दे दिया।
कलकत्ता, नगर, हर जगह है।
अब जरा मुझे मामला आगे ले जाने दीजिए।
बांग्ला विश्व संस्था नंबर वन है।
मैं ये कह रही हूं, उसके बाद महुआ महुआ मित्रा जो है वो आई थी ना, शाजिया इल्मी, किसी ने इस बारे में बात की?
कितने सारे योजना के ऊपर बांग्ला एक नंबर है। और देश के अंदर पूरे देश में आपका मुख्यमंत्री नहीं है।
संविधान खतरे में तभी आता है जब कहीं नॉन बीजेपी इलाके में अगर कहीं आ, इस तरीके की घटना हो जाए तो संविधान खतरे में नहीं आता, तब वो जो वो पॉकेट वाला कॉन्स्टिट्यूशन है वो पॉकेट में ही रहता है। बहुत कन्वीनियंट है।
कितनी बेदर्दी से कितनी बेदर्दी से एक महिला को सड़क पर बार बार पीटा जा रहा है, सरेआम खुले में सब देख रहे हैं, कोई जिक्र नहीं कर रहा। rahul gandhi जी के मुंह से एक एक जो शब्द निकला हो उस महिला के लिए जिसको सड़क पर सरेआम जिसको जलील किया जा रहा है, मारा जा रहा है, वो उठने की कोशिश कर रही है लेकिन चुप है सारे लोग।
शाजी जी एक सेकंड, rahul gandhi शायद इसी मसले पर कुछ बोले, वो हिंदू वाला जो मसला है, मैं एक बार सुनवा देती हूँ, सुनते क्या क्या।
घबराओ मत, आपकी हैंडशेक देखो कैसी है। Thank you. अभी आप सौ साल जियोगे।
सर सवाल खड़े हो रहे।
घबराओ मत, हो जाएगा। कर देंगे कर देंगे अलंकार, रुकने की व्यवस्था करो। ओए ओए कैमरा कैमरा।
सर आपकी पहली पहली स्पीच थी एज एन एल ओ पी, अपनी बात रख पाए?
अच्छी लगी आपको? अच्छी लगी सर? आप अच्छी नहीं लगी?
सर हमारा हमारा तो सर फैक्ट से बात है, आपने जो फैक्ट रखे, सरकार की तरफ से कई मिनिस्टर्स काउंटर कर रहे थे।
चलो भैया, thank you.
कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई। शाजिया आपने सुना, rahul gandhi ने कहा स्पीच आपको पसंद आई कि नहीं आई, फिर उन्होंने कहा thank you जब उनसे पूछा गया कि बीजेपी आप पर हमलावर हो रही है। शाजिया इल्मी
देखिए, मुझे लगता नहीं है कुछ ठीक है राहुल जी, जिस तरह से वो बिहेव कर रहे हैं, मुझे लगता है कुछ कुछ संतुलन में कुछ प्रॉब्लम है। क्या सवाल पूछे जा रहे हैं, क्या जवाब दे रहे हैं, इतने एक्साइटेड हैं और अपने किसी खुमार में हैं, तो मुझे मालूम नहीं मैं क्या कौन सी टॉनिक पी रहे हैं वो, लेकिन कुछ सही नहीं नजर आ रहे हैं मुझे। और उनकी प्रतिक्रियाएं बाकायदा काफी मुझे अजीबोगरीब लग रही हैं।
नहीं, पर एल ओ पी के लिए आप इस तरीके के इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल क्यों करेंगे शाजिया इल्मी?
लेकिन काश
लीडर ऑफ ऑपोजिशन है आ, आप जब इस तरीके के गंभीर आरोप लगा रही हैं तो फिर आपको भी सत्यापित करना पड़ेगा ना।
नहीं, आप देखिए किस तरह आप नहीं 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 आप किस तरह से वो जवाब देते, स्पीच पसंद आई, थम्स अप। नहीं, नहीं, मैं बिल्कुल मैं कह रही हूँ आपसे, उनसे किसी ने पूछा वो थम्स अप कर रहे हैं, ये क्या तरीका है? आप दे, आपने अंदर देखा बाद में जब किसी भी तरह से तस्वीरों का दिखाना या प्लेकार्ड्स का दिखाना मना है, वो वो कर रहे हैं, तीन बार कर रहे हैं, उनको कहा भी जा रहा है। वो सवाल पूछ रहे हैं स्पीकर से कि आपने आप झुककर क्यों मिले प्रधानमंत्री जी से, वो बता भी रहे हैं कि वो उम्र में बड़े हैं, ये
जानता नहीं है।
कुल मिलाकर आप वही बात कह रही हैं कि लीडर ऑफ ऑपोजिशन की हैसियत से जो बातें रखनी चाहिए थी वो आपको जानने और सुनने को नहीं मिली।
मेरा ये आचरण है, इसके बावजूद लगातार इस तरह का मतलब अपने
और वैसे भी आप तो बीजेपी की तरफ से है ना शाजिया, हो सकता है अगर वो इतनी गंभीरता से बात वो बात रखते भी तो आपको।
नहीं मैं आप नहीं नहीं वही बात है रूबिका जी, अपने लिए भाजपा को वो भाजपा को वाकई में सुना सकते थे अगर बातों में वजन होता, उनका अंदाजे बयां बेहतर होता।
ऑल राइट, आचार्य प्रमोद कृष्णम हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
मुझे लगता है ज्यादा वो।